जब पार्स पहुंची तब सिर्जी ने हास करकुशल परशन करके कहा कि तुमने राम जी की किस परकार परिक्षा ले सारी बात सच चच कहो सती जी ने ज़र गुनात जी के प्रभाव को समझ कर डर के मारे सिर्जी से छिपाव किया और कहा है स्वामिन मैंने कुछ भी प्रिक्षा नहीं ले वहां जाकर आपकी तरह परणाम किया आपने जो कहा वैं जोट नहीं हो सकता मेरे मन में ये बड़ा पूरा विश्वास है तब सिर्जी ने ध्यान करके देखा तो सती जी जो चरित्र किया था वैं सब जान लिया फिर स्री रामचंदर जी की माया को सिसनवा कर जिसने प्रेणा करके सती जी के मुख से भी जूट कहलवा दिया सुजान सिर्जी ने मन में विचार किया कि हरी की इच्छा रुपी भावी प्रबल है सीता ने सती जी ने सीता जी का विश्दारण किया यह जानकर सिर्जी के हरते में बड़ा विशाद हुआ उन्होंने सोचा कि यदि मैं अब सती से प्रिची करता हूँ तो भगति मारग है प्रकट करके मादेव जी कुछ भी नहीं कहते प्रन्तू उनके हरते में बड़ा संताब है